पर्व त्योहारों का सीजन चल रहा है। महाअष्टमी के साथ इस नए महीने की शुरुआत हो चुकी है और ज्यादातर घरों में महीने भर का बजट भी तैयार किया जा रहा होगा। त्योहारों के खर्च के साथ साथ महीने के खर्च का भी हिसाब किताब अगर आप लगा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ही जरूरी है। महंगाई की मार से पूरा देश जूझ रहा है। रसोई गैस की बात हो या फिर खाने पीने की कोई भी चीज हो, लगभग सब कुछ महंगाई की मार से प्रभावित है। ऐसे में अब जो खबर सामने आई है वो बेहद ही राहत देने वाली है। अगले पखवाड़े के लिए भारत सरकार ने जो योजना तैयार किया है उसे जानकर आप दिवाली के लिए और भी ज्यादा एक्साइटेड हो जाएंगे। जी हाँ, इस दिवाली आपके घर लक्ष्मी बचत के तौर पर कदम रखने वाली हैं और आप खुलकर खर्च भी कर सकेंगे। तो क्या है पूरी खबर, कैसे होगी बचत और क्या है योजना, बताएंगे सब कुछ आगे की रिपोर्ट में। मगर उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। भारत सरकार ने शायद आम जनता की गुहार अब सुन ली है। महंगाई से निजात दिलाने के लिए मोदी सरकार ने इस पखवाड़े कुछ जरूरी सामानों की बेसिक इंपोर्ट प्राइस में कटौती करने का फैसला लिया है। उसके साथ ही आने वाले समय में सोना चांदी के साथ साथ खाने के तेल की कीमतों में भी कटौती देखने को मिल सकती है। बीते पखवाड़े को लेकर भारत सरकार ने एक बयान में कहा है कि वैश्विक बाजारों में सोना चांदी के साथ खाद्य तेलों की कीमतों में भी गिरावट देखी गई है, जिसके मद्देनजर भारत में भी इन चीजों की कीमतों में गिरावट देखी जाएगी। मनी कंट्रोल की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत सरकार ने एक बयान जारी करते हुए बताया है कि सरकार ने कच्चे पाम ऑयल का बेस प्राइस नौ सौ छियानवे डॉलर प्रति टन से कम करके नौ सौ सैंतीस डॉलर कर दिया है। उसके बाद ये अनुमान लगाया जा रहा है कि खाने के तेलों की कीमतों में भी कमी आ सकती है। किसी भी सामान की कीमत इस बात से निर्धारित की जाती है कि आयात करने वाले को किसी सामान पर कितने टैक्स देने पड़े हैं, यानी कि कितना टैक्स उन्होंने दिया है। अगर टैक्स कम हो तो उस प्रोडक्ट की कीमत कम होती है और ये सब कुछ टैक्स पर डिपेंड करता है। आपको बता दें, कच्चे सोयाबीन तेल का प्राइस एक हजार तीन सौ बासठ डॉलर से घटाकर करीब एक हजार दो सौ साठ डॉलर प्रति टन कर दिया गया है। सोने का बेस प्राइस करीब 550 डॉलर प्रति 10 ग्राम से घटाकर पाँच सौ तिरपन प्रति 10 ग्राम और चांदी का बेस प्राइस 635 डॉलर प्रति किलो से घटाकर 608 डॉलर प्रति किलो कर दिया गया है। आपको जानकर ये हैरानी होगी कि भारत खाद्य तेल के साथ साथ चांदी का सबसे बड़ा आयात है। बाजार के जानकारों का कहना है कि बेसिक इंपोर्ट प्राइस कम होने से इंपोर्ट ड्यूटी कम हो जाती है और इसका फायदा जल्द ही आम लोगों को देखने को मिलेगा। खाने के तेल के साथ सोना चांदी की कीमतों में भी कमी आएगी, जिससे कि आप त्योहारों में बचत कर पाएंगे और सोने चांदी के जेवरात की चमक भी आपके त्योहारी सीजन, अ, जो है उसको आपके घर में और भी खुशनुमा माहौल बना देगी। हालांकि दूध की कीमतों की अगर हम बात करें तो उसमें इजाफा देखने को मिल सकता है, क्योंकि बताया जा रहा है कि भूसे की कीमतें बढ़ी हैं और पशुपालकों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। भूसे की कीमत बढ़ने की वजह से पशुओं के खान पान का खर्च भी बढ़ गया है, जिससे कि दूध की कीमतों में इजाफा हो सकता है। उत्तर प्रदेश के झांसी स्थित grassland and fodder research institute के डायरेक्टर अमरेश चंद्र ने ये बताया है कि हरे चारे में 12 से 15 फीसदी कमी आई है और भूसा करीब 26 फीसदी तक कम है और इन कमियों की वजह से भूसे के दाम में बढ़ोतरी हुई है। ग्रेटर नोएडा में 14 सितंबर को आयोजित हुई वर्ल्ड डेयरी समिट में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भी कहा था कि चारे का संकट खड़ा हो रहा है। अब देखना यह है कि इन सब घोषणाओं के बीच आम जनता तक कोई राहत पहुंचती है या केवल ये एक खबर बनकर रह जाती है। हर रोज सरकार कोई ना कोई योजना लाती रहती है जिसकी जानकारी हम आप तक पहुंचाते हैं, लेकिन कई लोग इस जानकारी को नहीं पा पाते या फिर लाभ आम लोगों तक नहीं पहुंच पाता, वो इस लाभ को नहीं उठा पाते। इससे संबंधित इसीलिए जो भी अपडेट आगे अगर आती है तो आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप बताइए आपकी क्या राय है इस पूरे खबर को लेकर। वीडियो को भी शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Janta Junction. कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।